News 18 India.
और किसानों के आंदोलन को केंद्र सरकार बेहद गंभीरता से ले रही है। किसानों की ज्यादातर मांगों को सरकार ने मान भी लिया है, लेकिन MSP से जुड़े कानून को लेकर सरकार अभी और बात, बातचीत करना चाहती है। केंद्रीय मंत्री Anurag Thakur ने News18 India से बात में कहा कि सरकार किसानों से बातचीत के लिए तैयार है।
Kisan Andolan पर किस तरीके से बातचीत आगे बढ़ रही है, हम उनसे पूछते हैं। सर, कल हमने बातचीत का दौर देखा और आज कुछ हमें हिंसक झड़पें भी देखने को मिली। आखिरकार बात कहां तक आगे बढ़ रही है इसको, इस इशू को सॉल्व करने में?
2014 से ही जब से मोदी सरकार आई, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय किसानों के कल्याण के लिए भी बहुत सारी योजनाएं लाए और इनको धरातल पर लागू भी किया। और मैं कहना चाहता हूं, हम पहले दिन से किसान कल्याण के लिए काम कर रहे थे, आज भी कर रहे हैं। और जब भी मांग उठी तब तब सरकार चर्चा के लिए आगे आई। हमारे मंत्री चंडीगढ़ भी गए, लगातार कई घंटे चर्चा में बैठे रहे देर रात्रि तक, और अंत तक टेबल पे बैठ के यही कहते रहे कि आइए आगे भी और चर्चा कर सकते हैं। हम नहीं गए, हमारे मंत्री नहीं गए, प्रदर्शनकारी चर्चा को छोड़ कर गए। तो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, सर, सरकार सदैव चर्चा के लिए तैयार थी और आगे भी रहेगी। तो सरकार की ओर से ना कभी पहले कमी थी ना आज है। दूसरा विषय मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि कुछ लोग इसमें राजनीतिक रोटियां सेकना चाहते हैं। आज कांग्रेस का जो बयान आया, मुझे तो हंसी आती है कांग्रेस का बयान सुन पे। अब आती है MSP की बात, जिस पे लगातार ये विपक्षी दल ये इनको इतना भटकाते हैं।
यही सबसे मुख्य इशू है,
तो किसी भी आंकड़े में, किसी भी तुलना में कांग्रेस फीकी दिखती है। ना ये कृषि का भला कर पाए, कृषि क्षेत्र का, ना किसान का कल्याण कर पाए। जहां दूसरी ओर मोदी सरकार ने बहुत कुछ किया। इन्होंने तो चौधरी चरण सिंह जी को, स्वामीनाथन जी को ना मान सम्मान दिया, मोदी सरकार ने तो भारत रत्न से सम्मानित किया दोनों को।
अनुराग जी, ये सब आपने आंकड़े गिनाए और कंपैरेटिव एनालिसिस किया, अब आखिरकार मानेंगे कैसे, प्रदर्शनकारी मानेंगे कैसे अब, क्योंकि वो तो उठकर चले गए, तो इस बाबत क्या प्रयास किए जा रहे हैं?
देखिए, किसी भी बात का हल चर्चा से निकलता है। अगर कतर का उदाहरण भी लेंगे, हमारे नौसेना के अधिकारियों को जिस तरह से वहां पर गिरफ्तार किया गया था, फांसी की सजा थी, मोदी जी ने देश की हित, देश के एक एक नागरिक के हित की बात की, तो आज उनको पहले फांसी की सजा हुई, फांसी से उनको उम्र कैद की हुई, फिर उम्र कैद से अब उनको रिहा किया गया। ये बातचीत से ही हल हुआ है।